नमस्कार, मैं हूँ अंकुर और आप देख रहे हैं Satya Hindi डॉट कॉम। नागरिकता संशोधन कानून के मुद्दे पर भारतीय जनता पार्टी और जनता दल यूनियन के बीच पैदा हुई दरार लगातार बढ़ती जा रही है। पार्टी में बीजेपी के खिलाफ उठ रही आवाजों को दरकिनार करते हुए JDU ने दिल्ली में गठबंधन किया है, जिसमें पार्टी पहली बार दिल्ली में दो सीटों पर चुनाव लड़ेगी। लेकिन अब पार्टी प्रवक्ता पवन वर्मा ने इस गठबंधन की मुखालफत करते हुए नीतीश कुमार को एक लंबा पत्र लिखा है और उनसे यह गठबंधन करने का कारण पूछा है। उन्होंने कहा कि जब बीजेपी से उसकी पुरानी सहयोगी अकाली दल ने ही दिल्ली में बीजेपी से किनारा कर लिया तो JDU किस कारण से गठबंधन कर रही है। लिखे गए पत्र में पवन वर्मा ने नीतीश कुमार को 2012 में हुई मुलाकात की याद दिलाई। पत्र में उन्होंने लिखा, 2012 में जब पटना में मेरी आपसे भेंट हुई थी, उस वक्त औपचारिक तौर पर मैं पार्टी में शामिल भी नहीं हुआ था। आपने मुझसे बीजेपी और आरएसएस की विभाजनकारी नीतियों और कैसे नरेंद्र मोदी देश के भविष्य के लिए उपयुक्त नहीं हैं, इस पर लंबी चर्चा की थी। इसके साथ ही दिल्ली में बीजेपी के साथ गठबंधन पर वर्मा ने नीतीश कुमार से कहा कि वह गठबंधन को लेकर अपनी विचारधारा पूरी तरह से स्पष्ट करें। पवन वर्मा ने नीतीश कुमार को संबोधित करते हुए लिखा कि महागठबंधन का नेतृत्व करते हुए आपने आरएसएस मुक्त भारत का नारा दिया था। 2017 में फिर से बीजेपी के साथ जाने के बावजूद भी आप व्यक्तिगत स्तर पर मानते रहे थे कि बीजेपी के विचारों में कोई परिवर्तन नहीं आया है। आपके निजी विचार जो मुझ तक पहुंचे उसमें यही संदेश था कि बीजेपी ने संस्थाओं को नुकसान पहुंचाने का काम किया है। वर्मा ने यहां तक कहा कि मुख्यमंत्री नीतीश कुमार ने उनसे बातचीत में यह बात तक कबूल की थी कि वर्तमान बीजेपी नेतृत्व उन्हें अपमानित कर रहा है। आपको बता दें कि नीतीश कुमार की पार्टी JDU ने नागरिकता संशोधन एक्ट का राज्यसभा लोकसभा में समर्थन किया था, लेकिन पार्टी में इसके बाद इस मुद्दे पर विरोध हुआ। प्रशांत किशोर और पवन वर्मा जैसे नेताओं ने खुले तौर पर इस फैसले के खिलाफ आवाज उठाई। बता दें, इससे पहले बुधवार को नागरिकता संशोधन कानून और एनआरसी पर असहमति जताते हुए बीजेपी की पुराने सहयोगी दल शिरोमणि अकाली दल ने भी अपना नाता बीजेपी से तोड़ने का ऐलान कर दिया। सिरसा ने कहा था कि उनका दल बीजेपी से सहमत नहीं है। उन्होंने साफ-साफ कहा कि नागरिकता संशोधन कानून को धर्म की लाइन पर नहीं बांटा जाना चाहिए था। सिरसा ने कहा कि कानून में यह लिखा जाना चाहिए था कि जो भी अल्पसंख्यक होगा उसे भारत की नागरिकता देंगे। अल्पसंख्यकों में भेदभाव करके बीजेपी ने ठीक नहीं किया, इसलिए या तो बीजेपी अपने रुख में बदलाव करे या फिर हम दिल्ली विधानसभा का चुनाव ही नहीं लड़ेंगे। आज की वीडियो में इतना ही। बाकी खबरों के लिए बने रहिए Satya Hindi डॉट कॉम के साथ।
Satya Hindi के और वीडियोस को देखने के लिए हमारे यूट्यूब चैनल को सब्सक्राइब करें और सीधे नोटिफिकेशन पाने के लिए बेल आइकन दबाएँ।